नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है civilPlusit techno। दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्राइवेसी पॉलिसीज़ के बारे में। दोस्तों आप फ्रिक्वेंटली जैसे भी आप कोई भी गूगल स्टोर पे जाते हैं या कुछ भी ऐप की आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप उसको इंस्टॉल करते हैं, और इंस्टॉल करने के बाद में दोस्तों पहला ही स्टेप उनका होता है कि वो आपसे कुछ पॉलिसीज़ के बारे में लिख के आता है और उनको आपको परमिशन देनी पड़ती है। तो दोस्तों उस परमिशन से रिगार्डिंग आपका कुछ ऐसा हो सकता है कि आप हैक हो सकते हैं, वो आपकी प्राइवेसी को रीड कर सकते हैं। तो उससे बचने के लिए यहाँ पे हमारे पास कुछ सेटिंग्स हैं जो आपको 90% सेव कर सकती है। तो उसके लिए हमें दोस्तों क्या करना है, हमें जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स पे। मोबाइल की सेटिंग्स पे जाके दोस्तों हमें क्या करना है, ऐप्स पे जाना है। और ऐप्स में दोस्तों आप जो भी मोस्टली ऐप्स यूज़ करते हैं जिससे आपको लगता है कि ये ऐप्स है जिसको आप दिन में काफ़ी टाइम यूज़ करते हैं, आपको उस ऐप्स के सेटिंग में जाना है। जैसे सपोज़ करिए मैं यहाँ पे जो गूगल है वो खोलता हूँ, क्योंकि गूगल एक सर्च इंजन है, हम मोस्टली जो भी काम करते हैं वो यहीं से करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे गूगल पे जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे हमारे पास सेकंड स्टेप है परमिशंस का। तो यहाँ पे आपको परमिशंस पे जाना है और उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस आ जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम कॉन्टैक्ट पे अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमने क्या कहा किया हुआ है कि हमने यहाँ पे गूगल को परमिशन दे रखी है कि वो मेरे कॉन्टैक्ट्स जो है वो रीड कर सकता है। तो दोस्तों आपको यहाँ से क्या करना है, आपको इसको करना है डिनाई। डिनाई करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक मैसेज आएगा, उस मैसेज में ये लिखा हुआ कि अगर आप ये डिनाई करते तो यहाँ से आपका मोस्टली कुछ जो बेसिक फीचर्स हैं गूगल के वो आपके लिए डिसेबल हो जाएंगे, लेकिन आप के यूज़ के जितने फीचर्स हैं वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे उसके बाद सेकंड जो ऑप्शन है वो होता है कैमरे का। अगर दोस्तों आप यहाँ पे अगर उसको कैमरा अलाउ करेंगे परमिशंस, तो आपके मोबाइल में कैमरे से रिलेटेड जो भी फाइल्स होंगी उसे गूगल ईजीली पढ़ सकता है, शेयर कर सकता है, या वो अपने सर्च इंजन में सर्च करके उसे ऐड भी कर सकता है या स्टोर भी कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ से आपको डिनाई करना है। यहाँ गूगल की जगह पे कोई भी ऐप हो सकता है जिसको आप ये सेटिंग्स प्रोवाइड कर सकते हैं, जो कि आपकी कोई भी पर्सनल डिटेल्स को हैक कर सकते हैं या उसे यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास जो एक मोस्ट यूजेबल जो फीचर है वो है माइक्रोफोन। तो दोस्तों जो भी आप बातें करते हैं, अगर यहाँ पे आप परमिशन देंगे, अगर कोई भी ब्राउज़र चाहे या ऐप चाहे तो उस जो बातें आप कर रहे हैं वो अपने मेन सर्वर में स्टोर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको मोस्टली क्या करना है, यहाँ से अपनी जो परमिशंस हैं वो आपको यहाँ से डिनाई करनी है। मोस्टली मैं आपको सिर्फ एडवाइस दूंगा दो तीन जो कि आपकी हैं कि आप अपना जो माइक्रोफोन है और जो एक कैमरे का ऑप्शन है वो आप यहाँ से डिसेबल रखें। इसकी परमिशंस आप किसी भी ऐप को ना दें, चाहे वो ब्राउज़र हो या कोई भी आपकी ऐप जो आप मोस्टली यहाँ पे यूज़ करते हैं।
दोस्तों इसके अलावा जो भी दूसरे सर्च इंजन्स हैं, सपोज़ करिए यहाँ पे हमारे पास, अगर मैं यहाँ पे आपके लिए ओपेरा देख के रखता हूँ, यहाँ से ओपेरा में जाएंगे आप, ओपेरा में जाके आपने जो परमिशंस दे रखी हैं, अगर आप चाहते हैं कि वो परमिशंस वो पढ़े या उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप वो परमिशंस को अलाउ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑल में ऑल मैनेजमेंट ऑफ फाइल्स का यहाँ पे अलाउ कर रखा है, मैं उसको डिनाई करता हूँ। तो ये जब मैंने इसको कोई परमिशन नहीं अलाउ नहीं की, देखिए दोस्तों यहाँ पे अलाउड परमिशन होगी, नो परमिशन अलाउड। तो इसके बाद ये मेरी कोई भी परमिशन जो फाइल्स है वो नहीं रीड कर सकता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको हमेशा किसी भी ऐप को अपनी पूरी परमिशन अलाउ नहीं करनी है कि वो आपको देख सके, आपकी जो फाइल्स है वो रीड कर सके। तो इनमें से मोस्टली आपको क्या करना है, आपको अपने कैमरास की जो परमिशन है वो डिनाई पर रखनी है और माइक्रोफोन की परमिशन जो है वो डिनाई पर रखनी है, जो कि मैंने आपके सामने यहाँ पे कर दी है। इससे ये होगा कि वो आपके कैमरे से रिलेटेड कोई भी फाइल्स नहीं देख सकता, ना ही वो आपके पिक्चर्स देख सकता है, ना ही वो आपके वीडियो देख सकता है, जो भी आपने कैमरे से रिलेटेड काम किया होगा वो। उसके अलावा माइक्रोफोन मैंने इसलिए यहाँ पे डिसेबल किया है कि दोस्तों जो भी आप बात करते हैं वो भी बातें सर्च इंजन के पास पहुँच जाती है। अगर आप यहाँ से उसे डिसेबल कर देते हैं तो उसके बाद में वो ये आपकी बातें नहीं सुन सकता, उसके पास परमिशंस नहीं होगी। मोस्टली टाइम दोस्तों आपने देखा जब भी आप कोई भी ऐप इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पे आपको एक पॉलिसी आती है। पॉलिसी इतनी लंबी होती है कि आप उसे पढ़ना नहीं चाहते, क्योंकि दोस्तों ये उनकी ट्रिक्स होती है, इसलिए वो इतनी बड़ी पॉलिसी बनाते हैं पाँच दस पेजों की, जो कि आपको पढ़ना मुश्किल हो और आप उसे पढ़े बिना ही वहाँ पे परमिशंस प्रोवाइड कर दें, जिससे कि बाद में वो कह सके कि आपने ये परमिशंस हमें दे रखी हैं, तो वो आपका डाटा यूज़ कर सकते हैं, उनके पास राइट्स होते हैं। और उसके बाद आप उसे डिनाई भी नहीं कर सकते कि आपने ये परमिशंस दी हैं कि नहीं दी हैं। ठीक है दोस्तों, होपफुली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। आप चाहें तो मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं, मैं इसके रिगार्डिंग और भी वीडियो बना सकता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मेरी जो नेक्स्ट वीडियो है वो भी टेक्निकली होंगी और उनका जो अपडेट है वो आपको सबसे पहले मिल जाए। इसके लिए आप वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.